नमस्कार फ्रेंड फ्रेंड हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड आप सभी से मैं बताना चाहूँगा कि नवोदय विद्यालय समिति की तरफ से भर्ती जारी कर दी गई है और यह भर्ती फ्रेंड इलेक्ट्रीशियन जो भी आईटीआई के हमारे साथी हैं, इलेक्ट्रीशियन कम प्लम्बर के जो भी आईटीआई ट्रेड किए हुए हैं, तो उन सभी साथियों के लिए जो है यहाँ पे भर्ती आ चुकी है। तो फ्रेंड आज हम लोग यहाँ पे इसके बारे में डिस्कस करेंगे और आप सभी से मैं बताना चाहूँगा, अगर आप लोग इलेक्ट्रीशियन फुल कोर्स ज्वाइन करना है तो नीचे ऐप का लिंक दिया गया, वहाँ से जाके फुल कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यह रिक्रूटमेंट जो है आपको नवोदय विद्यालय या एनवीएस के मेन वेबसाइट पे आपको यह नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आज हम लोग बात जो कर रहे हैं वो आईटीआई के जो भी हमारे साथी हैं उनके लिए है। तो देखिए यहाँ पे कई पोस्टों के लिए सीटें निकाली गई, जैसे यहाँ पे female staff nurse group B के लिए भी निकाली गई हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो हमारे आईटीआई के जो भी हमारे साथी हैं जो इलेक्ट्रीशियन से हैं, उनके लिए यहाँ पे देख सकते हैं कि इलेक्ट्रीशियन कम प्लम्बर यह सीटें उन साथी के लिए है। और यहाँ पे पोस्ट कोड आप देख सकते हैं एलेवेंथ दिया गया है। सीटों की बात यहाँ पे हम करें तो यूआर में पचहत्तर दिया गया है जो हमारे जनरल के साथी हैं, ईडब्ल्यूएस का बारह है और एनसीएल जो ओबीसी के हैं उनके लिए यहाँ पे पंद्रह दी गई है, एससी के लिए यहाँ पे तेईस, एसटी के लिए तीन और टोटल यहाँ पे सीटों की संख्या एक सौ अट्ठाईस सीटें यहाँ पे दी गई हैं। ओएच के लिए यहाँ पे तीन दी गई हैं, एचएच के लिए यहाँ पे दो दी गई हैं और अदर के लिए यहाँ पे एक दी गई हैं, एक्स सर्विसमैन के लिए यहाँ पे बारह। ऐसे में सीटों की संख्या यहाँ पे हमारी एक सौ अट्ठाईस सीटें हो जाती हैं जो हमारे यहाँ पे आईटीआई कम प्लम्बर के हमारे जो भी साथी हैं ग्रुप सी की पोस्ट है। तो यहाँ पे हम लोग सैलरी एग्जाम पैटर्न सभी के लिए यहाँ पे बात करेंगे। सैलरी की यहाँ पे देखा जाए तो सैलरी यहाँ पे आप लोगों की लेवल टू पे उन्नीस हज़ार नौ सौ सैलरी से लेकर जो है यहाँ पे तिरसठ हज़ार दो सौ पे रहने वाला है। एज लिमिट आपका जो रहेगा वो अठारह से लेकर चालीस ईयर्स एज लिमिट रहेगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका जो क्वालिफिकेशन रहेगा वो हाई स्कूल पास होना चाहिए, प्लस आईटीआई होना चाहिए, इलेक्ट्रीशियन से, वायरमैन से, प्लस आपके पास दो ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए। किस ट्रेड में, इलेक्ट्रिकल इंस्टॉलेशन या फिर वायरिंग में या फिर प्लम्बिंग में, इन सभी में आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी आप इसमें फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। ठीक है, ये यहाँ पे दिया गया है। आगे हम लोग यहाँ पे सिलेबस को भी बात करेंगे। एग्जाम की यहाँ पे देखा जाए तो एग्जाम यहाँ पे आप देख सकते हैं इन्होंने सिटी और स्टेट का सारा कुछ इन्होंने बनाया है। जैसे विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में भी दिया है, आंध्र प्रदेश में ये सारे जो है, मेघालय में, मणिपुर में, ये सारे जो है स्टेट में, और नागपुर में, महाराष्ट्र, यहाँ पे जो है सारा कुछ दिया हुआ है, तो ये आप देख सकते हैं। और यहाँ पे गुजरात में जो है आपका दिया गया है, गोवा में दिया गया है, जो आपका राजस्थान है, पंजाब है, उड़ीसा है, पौंडीचेरी है, ये सारे जगह पे जो है आपके इस स्टेट में आपके एग्जाम सिटी बनाए जाएंगे। ठीक है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे आप लोगों का जो सिलेबस दिया गया है, यहाँ पे आप लोगों को सिलेबस में पंद्रह क्वेश्चन आपका जो है रीजनिंग से रहेगा, पंद्रह क्वेश्चन आपका जो है जनरल अवेयरनेस से रहेगा, ये आपको यहाँ पे ध्यान देना है। और तीस क्वेश्चन यहाँ पे पार्ट थ्री में आपका जो है लैंग्वेज कॉम्पिटेंसी जो आपका रहेगा उससे रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन जो है स्टेज फर्स्ट में। और आपको मैं बताना चाहूँगा यह साठ क्वेश्चन टेक्निकल भी आपके यहाँ पे आने हैं, जो आपको ढाई घंटे का समय यहाँ पे मिलेगा। और यहाँ पे एक सौ बीस टोटल यहाँ पे आपके क्वेश्चन रहेंगे, ये आप लोगों को यहाँ पे ध्यान देना है, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने ये दिया है जो आपके जनरल हिंदी या जो भी इंग्लिश लैंग्वेज रहेगा उससे जो है यहाँ पे पंद्रह क्वेश्चन यहाँ पे आपको इंक्लूड किए गए। टोटल आपको एक सौ बीस क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। साठ क्वेश्चन टेक्निकल, साठ नॉन टेक्निकल आपको यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को स्टेज टू में स्किल टेस्ट भी यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो स्किल टेस्ट के लिए मतलब जो प्रैक्टिकल होता है उसके लिए भी आपको यहाँ पे प्रिपरेशन करना है। तो ये सारी चीज़ों को आपको यहाँ पे ध्यान देना है, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया। और उसके बाद आगे यहाँ पे फ़ीस की मैं बात करूँ तो फ़ीस में जो भी ओबीसी जनरल के जो भी हैं उनके लिए यहाँ पे टोटल पंद्रह सौ रुपया फ़ीस लगने वाला है। और जो एस सी एस टी के हैं उनके लिए टोटल यहाँ पे पाँच सौ रुपया फ़ीस लगने वाला है, ठीक है। एक हज़ार रुपया आप लोग का प्रोसेसिंग फ़ीस आप लोग को लगेगा यहाँ पे जो ओबीसी और जनरल के जो भी हमारे साथी हैं, ये सारी चीज़ों को आपको ध्यान देना है। और अभी जो है आप लोगों का यह नोटिफिकेशन मेन वेबसाइट पे आया है, न कि जो है अभी अदर। और आपका फॉर्म फिलअप होने का मान चलिए अभी जो है आपको टाइम है, तो ये अभी इन्होंने नोटिस जारी किया है। और जो भी हमारे साथी हैं, अगर आप लोग जो है इलेक्ट्रीशियन से तैयारी करना चाहते हैं तो आज हमारे आप लोग हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। नीचे आपका लिंक दिया गया, यहाँ से जाके ज्वाइन कर सकते हैं। So thanks for watching and bye bye.